यूपी विधानसभा की 10 में से 9 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर जहां सपा ने अपने सात प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतार दिया था, वहीं दो और प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में अब उतार दिया है। वहीं बसपा ने भी 9 सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है। इसके अलावा इस उपचुनाव में एआईएम, आईएम, आजाद समाज पार्टी, काशीराम समेत अन्य लोग भी इस महामुकाबले में उतर आए हैं। लेकिन इस उपचुनाव को लेकर सभी को इंतजार था भाजपा के प्रत्याशियों की सूची का, क्योंकि भाजपा की ओर से कल तक अपने प्रत्याशियों के नाम की कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई थी, जिसको लेकर सियासी गलियारे में कई अलग-अलग चर्चाएं हो रही थी। लेकिन इन सब चर्चाओं पर विराम लगाते हुए अब फाइनली BJP ने यूपी विधानसभा के उपचुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। लेकिन ये ऐलान सिर्फ सात सीटों पर ही हुआ है, दो सीटों पर अभी भी सस्पेंस को बरकरार रखा गया है। आखिर कौन है BJP के वो सात धुरंधर जिन्हें BJP ने इस उपचुनाव में गहन मंथन कर अलग-अलग सीटों पर अपना उम्मीदवार घोषित किया है और क्या है इसके पीछे की वजह, ये मैं आज आपको बताऊंगा विस्तार से Third Eye के आज के इस अंक में। नमस्कार, capital tv Uttar Pradesh देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ akhilesh pandey. दरअसल बीते दिवस यानी 23 अक्टूबर की रात तकरीबन 11 बजे के आसपास सपा प्रमुख akhilesh yadav ने अयोध्या की मिल्कीपुर विधानसभा सीट को छोड़कर यूपी विधानसभा की सभी 9 सीटों पर 13 नवंबर को होने वाले उपचुनाव को लेकर यह ऐलान किया कि अब सपा सभी 9 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी, जिसके बाद राहुल अखिलेश का गठबंधन खटाई में पड़ता हुआ नजर आने लगा। वहीं आज BJP की ओर से 9 में से 7 सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया गया है। BJP ने मुरादाबाद की कुंदरकी, gaziyabad की सदर, अलीगढ़ की खैर, mainpuri की karhal, प्रयागराज की फूलपुर, ambedkarnagr की katehari और मिर्जापुर की मझवां विधानसभा सीटों के लिए अपने प्रत्याशियों के नाम का अब आधिकारिक रूप से ऐलान कर दिया है और साथ ही इन सीटों पर सियासी पारा भी हाई हो चुका है। वहीं अभी फिलहाल भाजपा ने Kanpur की sisamau और मुजफ्फरनगर की मीरापुर विधानसभा सीटों के प्रत्याशियों के नाम का ऐलान अभी नहीं किया है, लेकिन इन दोनों ही सीटों पर सपा ने अपने प्रत्याशी जरूर उतार दिए हैं। वहीं गौरतलब है कि मुजफ्फरनगर की मीरापुर विधानसभा सीट को भाजपा ने रालोद के सुपुर्द किया है, लेकिन Kanpur की sisamau विधानसभा सीट पर अभी फिलहाल किसी के नाम पर फाइनल मोहर नहीं लगी है। लेकिन अब बारी आती है कि आखिर BJP ने किन सात सीटों पर अपने सात धुरंधरों को उतारा है और किस आधार पर उनका चयन किया है, चलिए इसको भी जान लेते हैं।
दरअसल भाजपा ने यूपी विधानसभा उपचुनाव के लिए गुरुवार को अपनी पहली लिस्ट जारी की, जिसमें karhal से धर्मेंद्र यादव के सगे बहनोई अनुजेश यादव को टिकट दिया है, जो रिश्ते में akhilesh yadav के भी बहनोई लगते हैं। वहीं ambedkarnagr के katehari से धर्मराज निषाद, मुरादाबाद की कुंदरकी विधानसभा सीट से रामवीर सिंह ठाकुर, gaziyabad से संजीव शर्मा, अलीगढ़ के खैर से सुरेंद्र दिलेर, प्रयागराज की फूलपुर विधानसभा सीट से दीपक पटेल, मिर्जापुर के मझवा से सुचिस्मिता मौर्य को टिकट दिया गया है। गौरतलब है कि भाजपा ने जिन सात प्रत्याशियों की लिस्ट जारी की है, उनमें चार ओबीसी, एक दलित और दो सामान्य वर्ग से जुड़े हुए प्रत्याशी हैं। वहीं अब इन सभी सीटों में से सबसे पहले हम बात करते हैं mainpuri की karhal विधानसभा सीट की, जहां से भाजपा ने सैफई के यादव परिवार के धर्मेंद्र यादव के सगे बहनोई और akhilesh yadav के भी बहनोई अनुजेश यादव को टिकट दिया है। गौरतलब है कि mainpuri की karhal विधानसभा सीट से भाजपा ने एक ऐसा गेम खेला है जिससे samajwadi party को तगड़ा झटका लगा है। karhal विधानसभा सीट को सपा का गढ़ माना जाता है और इस सीट पर साल उन्नीस सौ नवासी से ही सैफई के यादव परिवार का कब्जा रहा है। हालांकि साल 2002 में यहां भाजपा की जीत हुई थी, लेकिन उस समय भाजपा ने सोवरन सिंह को अपना उम्मीदवार बनाया था, मगर चुनाव जीतने के कुछ समय बाद सोवरन सिंह सपा में शामिल हो गए थे। इसके बाद साल 2007, साल 2012, साल 2017 के सपा के टिकट पर सोवरन सिंह यहां से पुनः विधायक चुने गए और फिर 2022 में इस karhal विधानसभा सीट से akhilesh yadav ने चुनाव लड़ा और जीतकर विधानसभा पहुंचे थे। लेकिन 2024 में कन्नौज से सांसद चुने जाने के बाद akhilesh yadav ने अपने विधायक पद से इस्तीफा दे दिया, जिसके पश्चात अब यहां पर उपचुनाव होने जा रहा है और इसके लिए सपा ने तेज प्रताप सिंह यादव पर दांव लगाया है। लेकिन भाजपा ने इस सीट पर सपा को झटका देते हुए akhilesh yadav के बहनोई को ही अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। दरअसल karhal विधानसभा सीट के भाजपा प्रत्याशी अनुजेश यादव रिश्ते में akhilesh yadav के बहनोई लगते हैं। अनुजेश यादव जिला पंचायत के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। वहीं अनुजेश यादव की गिनती भाजपा के सक्रिय नेताओं में की जाती है। वहीं गौरतलब है कि karhal विधानसभा सीट यादव बाहुल्य सीट है। यहां लगभग सवा लाख यादव मतदाता हैं, तो दूसरे स्थान पर शाक्य, तीसरे स्थान पर बघेल और फिर क्षत्रिय मतदाता आते हैं। चूंकि भाजपा इस सीट पर जीत हासिल करने की पुरजोर कोशिश कर रही है ताकि सपा से इस बात का बदला लिया जा सके कि जब उसने ambedkarnagr के बाजू वाली सीट यानी अयोध्या सीट जब हारी थी तो उसका मजा लिया गया था। वहीं ऐसा माना जा रहा है कि अनुजेश यादव का karhal के यादव वोटर्स में अच्छी पकड़ है और वो खुद यादव परिवार से भी जुड़े हुए हैं। ऐसे में अब इस सीट का मुकाबला काफी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि ये चुनाव, ये मुकाबला akhilesh yadav के परिवार के ही लोगों के बीच का चुनाव हो गया है, उन्हीं के बीच का मुकाबला हो गया है। वहीं अब आपको यह भी बता दूं कि karhal विधानसभा सीट से बसपा ने अवनीश कुमार शाक्य को चुनावी मैदान में उतारा है।
अब बात करते हैं मिर्जापुर की मझवां विधानसभा सीट की, जहां से भाजपा ने सुचिस्मिता मौर्य को अपना प्रत्याशी घोषित किया है। गौरतलब है कि 2017 के यूपी विधानसभा चुनाव में सुचिस्मिता मौर्य मझवां विधानसभा सीट की विधायक चुनी गई थी। वहीं साल 1996 में इसी सीट पर सुचिस्मिता मौर्य के ससुर रामचंद्र मौर्य भी भाजपा के विधायक चुने गए थे। वहीं निषाद पार्टी से गठबंधन में ये सीट चले जाने के बावजूद भी वो लगातार सुचिस्मिता मौर्य लगातार भाजपा के सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में यहां कार्य करती रहीं। वहीं ऐसा माना जा रहा है कि सुचिस्मिता मौर्य सामाजिक रूप से काफी सक्रिय हैं और इनके परिवार की मझवां विधानसभा सीट पर अच्छी पकड़ भी है, इसी वजह से उन्हें यहां पर टिकट दिया है। वहीं खास बात यह है कि इस सीट पर जहां भाजपा ने महिला उम्मीदवार सुचिस्मिता मौर्य को चुनावी मैदान में उतारा है, तो वहीं सपा की ओर से भी इस सीट पर एक महिला प्रत्याशी को ही चुनावी मैदान में अपने सिपाही के रूप में खड़ा किया गया है। सपा ने मझवां विधानसभा सीट पर इसी सीट से तीन बार विधायक रहे रमेश बिंद की बेटी डॉक्टर ज्योति बिंद को टिकट दिया है। वहीं यहां के जातीय समीकरण की यदि हम बात करें तो यहां दलित, ब्राह्मण और बिंद जाति के मतदाता लगभग साठ-साठ हजार की संख्या में क्रमशः हैं। वहीं कुशवाहा तीस हजार, पाल बाईस हजार, राजपूत बीस हजार, मुस्लिम बाईस हजार और पटेल वोटर्स तेरह हजार की संख्या में हैं। और ऐसे में भाजपा और सपा दोनों ही मुख्य दलों की ओर से महिला प्रत्याशियों पर लगाया गया दांव क्या मोड़ लेगा, ये देखना दिलचस्प होगा। वहीं इस सीट यानी मझवां विधानसभा सीट पर बसपा ने दीपू तिवारी को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। वहीं अब बात करते हैं मुरादाबाद की कुंदरकी विधानसभा सीट की, जहां कुंदरकी विधानसभा सीट पर भाजपा ने रामवीर सिंह पर दांव खेला है। रामवीर सिंह पिछले 30 साल से अधिक समय से भाजपा के सक्रिय सदस्य हैं और कुंदरकी से साल 2012 और 2017 में चुनाव भी लड़ चुके हैं। हालांकि इन दोनों ही चुनावों में वो उपविजेता रहे हैं। वहीं इस सीट पर samajwadi party ने हाजी रिजवान को अपना उम्मीदवार घोषित किया है, जिन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि यदि akhilesh yadav उन्हें टिकट देते हैं तो वो इतिहास रच देंगे। अब akhilesh yadav ने उन्हें टिकट दे दिया है। ऐसे में अब हाजी रिजवान कौन सा इतिहास रचते हैं ये तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल कुंदरकी विधानसभा सीट पर यदि हम बात करें जनसंख्या की तो ये सीट मुस्लिम बाहुल्य सीट है। यहाँ कुल वोटर्स का अट्ठावन फीसदी हिस्सा मुसलमान वोटर्स का है। इसके अलावा ओबीसी और दलित वोटर्स भी यहाँ निर्णायक भूमिका में हैं। वहीं बसपा ने इस सीट पर रफतुल्लाह पर भरोसा जताया है। अब बारी आती है प्रयागराज की, संगम तट पर बसे हुए प्रयागराज के फूलपुर विधानसभा सीट की, जहां से भाजपा ने दीपक पटेल को टिकट दिया है और अपना उम्मीदवार बनाया है। गौरतलब है कि दीपक पटेल साल 2007 में 12 सीट से बसपा के टिकट पर पहली बार चुनाव लड़े थे, लेकिन इस चुनाव में उनकी हार हुई थी। वहीं साल 2012 में दीपक पटेल ने बसपा के टिकट पर करछना विधानसभा से भी चुनाव लड़ा था और वहां से उनकी जीत हुई थी। लेकिन 2017 में पुनः करछना विधानसभा सीट से बसपा के टिकट पर लड़ने के बाद भी उनकी हार हुई। वहीं आपको बता दें कि दीपक पटेल की मां केशरी पटेल जो कि फूलपुर से सांसद भी रही हैं, उन्हीं के ये सुपुत्र हैं। इनकी कुर्मी वोटर्स पर अच्छी पकड़ होने के चलते यहां से उन्हें टिकट दिया गया है। वहीं सपा ने इस सीट से यानी कि फूलपुर विधानसभा सीट से मुस्तफा सिद्दीकी को अपना उम्मीदवार घोषित किया है और बसपा ने जितेंद्र सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। वहीं फूलपुर में 21 से 23 फीसदी दलित वोटर्स हैं, लगभग 20 फीसदी यहां पर यादव वोटर्स की संख्या है। वहीं सवर्ण मतदाताओं की संख्या लगभग 10 से 12 फीसदी है और मुस्लिम मतदाता यहां तकरीबन 14 फीसदी की संख्या में है। इसी क्रम में अब बात आती है ambedkarnagr के katehari विधानसभा सीट की, जहां samajwadi party ने सांसद लालजी वर्मा की पत्नी शोभावती वर्मा को अपना उम्मीदवार घोषित किया है, तो वहीं भाजपा की ओर से इस सीट पर धर्मराज निषाद को अपना प्रत्याशी नियुक्त किया गया है। वहीं katehari में दलित वोटर्स की संख्या सबसे अधिक है, इसके बाद मुस्लिम, ब्राह्मण और कुर्मी मतदाताओं की संख्या आती है। वहीं यादव और इसके अलावा निषाद, राजभर मतदाताओं की संख्या भी यहां पर निर्णायक भूमिका में है। इसके अलावा अलीगढ़ की खैर विधानसभा सीट पर भाजपा ने सुरेंद्र दिलेर उर्फ दीपक दिलेर को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। हाथरस के पूर्व सांसद राजवीर दिलेर के बेटे सुरेंद्र दिलेर उर्फ दीपक दिलेर पहली बार चुनाव लड़ने जा रहे हैं। गौरतलब है कि पूर्व में राजवीर दिलेर का हाथरस लोकसभा सीट से टिकट काट दिया गया था, जिसके बाद इसी लोकसभा चुनाव के दौरान उनकी मौत हो गई थी। ऐसे में सहानुभूति वोटों को देखते हुए भाजपा ने इस अलीगढ़ की खैर विधानसभा सीट से सुरेंद्र दिलेर को अपना उम्मीदवार बनाया है और उन्हीं को टिकट दिया है। वहीं सपा ने इस सीट से डॉक्टर चारू कैन को अपना प्रत्याशी नियुक्त किया है और इसके अलावा बसपा की ओर से इस सीट पर डॉक्टर पहल सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया गया है। वहीं गौरतलब है कि चारू कैन पहले भी चुनाव लड़ चुकी हैं और ये भी चर्चा हो रही थी कि वो congress में शामिल हो जाएंगी, लेकिन congress चूंकि अब इस सीट पर चुनाव नहीं लड़ रही है तो ऐसे में सपा ने उन्हें अपना टिकट दिया है। वहीं अब यहां के यदि हम जातीय समीकरण की बात करें तो आपको बता दें कि इस सीट पर जाट वोटर्स की तादाद सबसे अधिक है। इसके बाद दलित, फिर ब्राह्मण और उसके पश्चात मुस्लिम वोटर्स की संख्या यहां प्रचुर मात्रा में है। साथ ही वैश्य वोटर्स भी यहां पर निर्णायक भूमिका में नजर आते हैं। इसके अलावा gaziyabad की सदर विधानसभा सीट से भाजपा ने संजीव शर्मा के नाम का ऐलान किया है, जो लगातार दूसरी बार भाजपा के महानगर अध्यक्ष भी हैं। वहीं 2022 के विधानसभा चुनाव, 2023 के मेयर चुनाव और 2024 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने अपने संगठनात्मक कौशल के बलबूते पर भाजपा को जीत दिलाई थी। वहीं इस सीट पर सपा की ओर से सिंहराज जाटव के नाम पर मुहर लगाई गई है और उन्हें अपना प्रत्याशी नियुक्त किया गया है।
gaziyabad की सदर विधानसभा सीट पर वैश्य और अनुसूचित जाति के वोटर्स निर्णायक भूमिका में रहते हैं और साथ ही जाट वोट बैंक भी यहां पर काफी अहम माना जाता है। वहीं अब भारतीय जनता पार्टी ने Kanpur की sisamau विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव के लिए अपने प्रत्याशी का ऐलान कर दिया है और यहां से सुरेश अवस्थी को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। नसीम सोलंकी के विरुद्ध अब सुरेश अवस्थी BJP की ओर से इस सीट पर चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा BJP की सहयोगी पार्टी रालोद ने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। मीरापुर विधानसभा सीट पर रालोद ने मिथिलेश पाल पर अपना दांव खेला है। गौरतलब है कि मिथिलेश पाल मोरना सीट से रालोद की विधायक भी रह चुकी हैं।
वहीं sisamau विधानसभा सीट की यदि हम बात करें तो यहां पर यानी सपा की ओर से Kanpur आगजनी मामले में सजा काट रहे पूर्व विधायक इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी को अपना उम्मीदवार बनाया गया है और वहीं मुजफ्फरनगर की मीरापुर विधानसभा सीट से सुंबुल राणा पर दाव खेला गया है। सुंबुल राणा का ससुराल और मायका दोनों ही पक्ष राजनीति से जुड़े हुए हैं। वहीं उनके पिता इस समय बसपा के बड़े नेता के तौर पर काम कर रहे हैं। अब इस कड़े मुकाबले में किसकी जीत और किसकी हार होगी ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन आपको क्या लगता है कि BJP और सपा ने जिन जिन सैनिकों पर अपना अपना दांव खेला है वो कुछ कमाल दिखा पाएंगे या सारा का सारा खेल साबित होगा सिर्फ और सिर्फ फिसड्डी? इस बारे में अपनी राय जरूर दीजिएगा। फिलहाल Third Eye के आज के इस अंक में बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी Third Eye के अगले अंक में किसी और खबर, किसी और मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। जय हिंद, जय भारत।